वेल्कम पजल के इस वीडियो एपिसोड में आप सबों का स्वागत हैं आज हम SBI PO मेन और IBPS PO मेन के लिए एक पजल सेट मैंने लिया है आपके लिए तो आएए देखते हैं और इस पजल ये बहुत ही रंबा पजल है इसलिए इसका जोई इंफर्मेशन है वो पूरा नहीं है इतना तक होने के बाद मैं फिर से यहां पर देदूगा बाखी का इंफर्मेशन तो आगी देखते हैं My dear students मैं अमर गुमार सिंग अमर सर अन अकैडमी पर भी हूँ जो एक free learning app है मैंने यहां पर धेरों lessons और courses बनाये हैं जो bank, SSC और railway exam के लिए बहुत ही लाव दायक हैं इनका लाव उठाने के लिए आप डाउनलोड करें अन अकैडमी लर्निंग एप Directions 12 people M, Y, O, P, Q, R, S, T, U, V, W and X live in 12 different floors of a building The lowermost floor of a building is numbered 1 and one above that is numbered 2 and so on till the topmost floor is numbered 12 Each one of them also goes to 12 different places namely Mumbai, Kochi, Patna, New Delhi, Jaipur, Pune, Hyderabad, Chandigarh, Ahmedabad, Bangaluru, Chennai and Kolkata in 12 different dates starting from 1 to 20 of 12 different months तो एक building में 12 people रहते हैं उनका यह यह जांकारी दिया है तो देखिए चार्ट कुछ, टेबल कुछ इस तरह से बनेगा देखिए यह first होगा हम लोगा floor तो इसमें lowermost है 1, topmost है 12 ऐसे करके हैं ठीक है अब यह वाला है months का column यह वाला है people का यह है place का और यह है date का ठीक है देखिए the number of floors above r is same as the number of floors between r and m तो r के उपर जितना floor है उतना ही floor r और m के बीच है ठीक है r यहां में से कही पे भी हो सकता है the number of floors between r and m is more than 4 अब r और m के बीच में जो floors है वो 4 से जादा है यानि 5 या 5 से जादा है तो पहले तूपर से देख लिया जाए 1,2,3,4 तो 4 से जादा है यानि r का ऊपर 4 से जादा होगा 5 हो सकता है अगर हम r यहां पे ले तो m 5 का gap छोड़के होगा 1,2,3,4,5 का gap छोड़के m यहां और इसके इलावा कोई possibility है नहीं कि अगर r यहां लिया तो m के लिए और कोई नीचे जगर नहीं है यहां देखिए 1,2,3,4,5 more than 4 और बीच में 1,2,3,4,5 ओके तो r का प्रेस यह होगा और m का यह नेच्ट देखिए s lives on an odd numbered floor above the floor number 7 तो s जो है वो किसी odd number floor पे रहता है और 7 से उपर 7 से उपर odd यानि 9 या 11 s या तो यहां पे है या तो यहां पे है ठीक है the number of floors above m above s is same as the number of floors between s and x तो s के उपर जितना floor उतना ही s और x के पीच में गया तो अगर s यहां पे लिया जाए तो no gap x यहां पे आ जाएगा इसके लिए x यहां पे आ जाएगा और अगर s यहां पे लिया जाए तो 1 2 3 का gap x यहां पे आ जाएगा ठीक है ऐसे लिख देते हैं जब confirm हो जाएगा तो बड़ा लिख देंगे आगे the one who goes to bangaluru lives immediately above s तो s के ठीक ऊपर रजा जो bangaluru जाएगा place का यह है अगर s यहां पे है तो bangaluru यहां, s यहां है तो bangaluru यहां तो यहां भी b भी लिख देते हैं ठीक, there are four persons, four floors between the one who goes to bangaluru and chandigar तो bangaluru और chandigar के इसमें four का gap अगर bangaluru यहां है तो one, two, three, four का gap छोड़के चandigar यहां पे और अगर यहां है तो one, two, three, four का gap छोड़के हैं यहां पे Okay The number of floors below v is same as the number of floors between v and w v के नीचे जितना floor उतना ही v और w के पीच में gap The number of floors between v and w is more than two v और w पीच में two से जादा gap है तो अगर v यहां है तो two का gap ही होगा यहां है तो one, two, three का gap two से जादा लेकिन हमें नहीं पता कहीं भी हो सकता है आगे v lives on an even number floor below the floor number six six के नीचे किसी even number floor पे अगर v यहां पे होगा तो नीचे two का gap तो two से जादा का gap नहीं है और अगर four पे होगा तो three का gap पे तो two से जादा है तो v यहां पे और उसके साद three का gap छोड़के w one, two, three का gap छोड़के w यहां ठीक है टी, एस, वाइड, ओ तो टी, एस, वाइड, ओ है टी, एस, वाइड, ओ गो अन two digit prime number dates two digit prime number dates में जाते हैं इनका date यानि 11, 30, 17 और 19 यह two digit prime number dates y goes on the second lowest two digit prime number date and in the month which has less than 30 days y second lowest two digit prime number यह lowest, यह second lowest, यह cancel, वाइड इसमें चल गया और एक ऐसे month में जिसमें less than 30 days यानि February okay there are five persons who live below the person who goes to एहमदाबार five persons है जो who live below the person who goes to एहमदाबार एहमदाबार, तो एहमदाबार के नीचे five का gap होना चाहिए यानि वाला चंडीगर था इस बैंगलोड का यानि यह वाला बैंगलोड भी नहीं होगा और यह बैंगलोड था इस एस का यह नहीं होगा और यह एक्स भी था इस एसका तो यह भी नहीं होगा तो सबका जगह confirm होगा एस का real place यही है एस एक्स का भी यही है एक्स चंडीगर यहां पे है उर नहीं हो यहां पे T वोड लूड द यह में लेडिख द लोग ए part प्रेश्टन संडीग कोरे वी नहीं होगा यह में लुड़ कोड्सरी लूड क्नार यहां जाओ यह वाला होगा, lowest टी इसमें, और ऐसा month में इसमें more than 30 days, यानि 31 days. X was on the workers day, तो X यहाँ पर है, और workers day में जाता है, यानि 1st May, 1st यानि इसका date है 1, और month है May. S was on the highest two digit prime number date, highest two digit, यानि 19, यह भी गया, S जो है 19 पर, O बच गया, O 17 है, S 19 है, S है 19 है, और कोई देख लिजिए है, T Y या O नहीं है, नहीं है, ठीक है? date ending the month of November, S का मन हीं कल गया November है, November, T goes immediately after the month in which S goes to Calcutta, T जो है, उसका month S के ठीक बार है, ठीक बार, तो T, T का December हो गया, 31 days बार मन था, T का December, ठीक है? T का 11, ये और December ही, अब, T goes immediately, ये बार हो गया, और S goes to Calcutta, लिखा है, S कलकता में, P goes in the month immediately after O, O के बार बला मन थ में P, O के बार बला मन थ में P, P भी नहीं आया है, O भी नहीं आया है, ये याद रखेंगे, O के बार बला मन थ, P ठीक है, V goes in the month immediately after X, X के बार बला मन थ में V, V यानी June में, June में, O के, देखें, ये लाइन छूट गया था, T lives immediately above S, S के ठी उपर T, T, और अब, आगे के लाइन से एक बार और पढ़ देते हैं, S goes on the highest true visit plan number date in the month of November, ये हम ने देख लिया, T goes immediately after the month in which S goes, तो कल गा था, T S के बाद वाला मन थ था, November के बाद T December में, और T का ये 11, date हो गया 11, month हो गया December, ठीक है, December, P goes in the month immediately after O, O के बाद वाला मन थ में P, ये हम ने देख लिगा, P goes in the month immediately after X, ये हो गया, Q lives immediately above U, Q ये ठीक उपर, यानि यहां या तो यहां, ठीक है, P lives immediately above O, but not on the topmost floor, O के उपर, यानि O P होगा, ऐसा, O और उसके नीचे P, है ना, एसा देखे टूकर आप यहां पे हैं, पर, not on the topmost floor, topmost floor पे नहीं है, O के उपर रहता है P, ऐसे, topmost floor पे P नहीं होगा, यहां पे, तो यहां पे होगा, Q का ग्राप चाहिए तो, P यहां पे, O यहां पे, और एक और ऐसा था, एक और ऐसा था ना, Q lives immediately above U, तो यहां पे हो गया, यहां पे ठीक उपर की हो, ओके, और यह था, O के बाद बाला मन P, O के बाद P होगा, जो भी आएगा, ठीक है, इसके आगे और information है, आगे देखते हैं, देखिए, यह है आगे का information, The person who goes in March, does not live on the topmost floor, तो वो person जो March में जाता है, वो topmost floor पे नहीं है, यही March यहां पे नहीं होगा, March इन में से गई होगा, तो यहां पे, एक क्रॉश डाल देते हैं, No March, मिलने तक, there are 3 persons who live between the one who goes in April and the one who goes in March, April or March भीच में 3 का गया तो, अब अगर एप्रिल यहां उपर तो थरीका कर छोड़के मार्च यहां, एप्रिल यहां तो मार्च यहां, एप्रिल यहां तो फूर थरीका कर छोड़के यहां नहीं हो सकता, यहां हो सकता यहां हो सकता भी बहुत जगा, ठीक है, एप्रिल और मार्च के भी इसमें थरीका कर कि यह भीख रहते हैं थरीक अगा और हम यह पता है कि मैं आज यहां पे नहीं ठीक है Q goes to Mumbai on the international day of non-voilings Q Mumbai जाता है Mumbai Non-voilings international day 2nd October यहां पे October है ठीक है OK O goes to Koji on the second highest truth is prime number 8 यह हमें पता है यह हमने निकाल लिया था हूंका और Koji जाता है O goes to Koji लिख देते हैं इसका date 17 और यह देखिए इसा पूट हो चुका है एक Y बच गया है तो Y यहां पे आ जाएगा और Y के बात में पता है 13th February 13th February February और S 19 और T 11 S 19 हो गया T 11 हो गया ठीक है आगे जी फूट्रे सरी 2 Two persons live between the one who goes to Jaipur and the one who goes to Patna. Jaipur और Patna की बिच में भी 2 करया. अब तो यह चीज़ते हैं हो गई कि पहला वाला जो था तू वाला या तो यहां पर यहां पर दूसरा वाला भी यहां पर यहां पर यहां पर. है न? The one who goes to Pune and Jaipur lives on even numbered floor. Even numbered floor क्या क्या बचा है? उसमें 4 बचा है और 8 बचा है. ठीक हैं? देखें. 4 बचा है, Pune and Jaipur. पहला के सामें दिख रहा है चन्ने और Pune. और दूसरा है, Jaipur और Patna. जयपूर और Patna. ठीक है? इनके बीच में 2 कागाप है. ठीक है? और दूसरे में यह पता चला. The one who goes to Pune and Jaipur lives on even numbered floor. Pune and Jaipur event है. यह event है और यह event है. ठीक है? यहाँ पे होंगे या तो यहाँ पे. ठीक है? आगे देख लिजे. The one यह हो गया. The one who goes to Patna does not live on the second floor from the top. तो जो Patna है, जो Patna जाता है, वो second नहीं रहता है, top से. यहाँ पे Patna नहीं है. Patna यहाँ पे नहीं है. हमें पता है कि Patna odd number floor पे है. युकि even number floor पे यह और यह है. याणि Patna यहाँ पे नहीं है. यह यह एक odd number है यहाँ पे एक odd number यह है. इसमें नहीं हो सकता है. शिक्विन बहुने है. तो Patna यहाँ पे आगे है. Patna यहाँ पे आगे है. Patna, अब Patna के साथ है जयापूर. जयापूर और चन्ने पूने यहाँ पे हैं. उसमें भी पूने यहाँ पे होगा. क्योंकि इवैंन अगर फ्लोर पे. तो पूने यहाँ पे. और यहाँ पूर यहाँ पे. ठीक है? यह हो गया. यह पूरा. इसमें देखिए नियुम्रे भी बाती हैं. नियुम्रे भी यहाँ पे. यहाँ आगे देखिए. तो जो नियुम्रे जाता है, वो फिफ्ट को जाता है. यानि पिफ्ट को जाता है. फिफ्ट को यानि पिफ्ट को जाता है. ठीक है. और फिफ्ट. वी जोजए इमिजेटली आफ्र देट अफ्ट अफ्ट एफ़ पी. पी के ठीक बाद वाले डेट में वी. पी का देट क्या है? 5. वी 5, पी के बाद वाले डेट यानि 6. उके. अजे. यू के ठीक बाद वरे दिट में डूरे यू के बाद वरे दिट में डूरे जी बाद वरे सीड पर न न पूर्थ okay R goes on the square of the date of which U goes U की date का square यानी 9 R R goes on 9 ठीक लेके last 9 M goes immediately after the date of R R के बाद बरी date में M R के बाद बरी date में M 10th so that so M goes on 10th 10th इस तरह से ये डेट का कॉलम पूरा हुआ, प्लेस का पूरा हुआ, पीपल का पूरा हुआ, अब मंस का कॉलम बचा है, तो आप जो इंफरमेशन था उसके अलार पे बढ़ते हैं आगे, ओ के बाद वले मंस में पी, ये था, और एक था, एप्रिल और मार्च के दीच में थ्र इसा हो सकता है, ठीक है, अब हमें पेर्ज ढूणने हैं, यानि ऐसा January, February या February, अब इसा पेर, इन दोमों के लिए, ठीक है, तो January, February, अभी तक यूज नहीं हुआ, पर February हो चुका है, यहां पे यहां पे नहीं आ सकता January, February, ठीक है, February, March, February अभी उस ही नहीं होगा, तो March, April, March पर मर्स अप्ल के विच में थी filmmaking यहां दिया यहां पर और में जुन जुन open में जुन ऊटो का है उज जुला उगवश्ट सब्टमर औक्भर यहां पर सब्टमर करहा यहां जुन में यहां और उग। को प्रेमे प्लाविसरों को सब्सक्राइब करने जुल्ब यथा जुलाई ऑगस्च के हम एसे को आप यूंग यहां थे ऐसेरी नीचे कर निक्षाई Zacitta anderen यहाँ पर एपर मर्च ले सकते एसें तो एप्रिल और मार्च के भींच में ट्री ज़र के एप एप्रिल और मार्च मीआ एप्रिल और मार्च धीयार सेह निटुन The person who lives on the last three floors and the first three floors goes on the month which has more than 30 days. तो जो last के 3 है और जो first के 3 है इन में more than 30 days वाले month है. यहाँ पे लेखे यह है, यह है, यहाँ पे भी होगे, यहाँ पे है, यहाँ पे है. ठीक है, अब हमने यह निकाला, एप्रिल और मार्च के बीच में 3 गगाते हैं, एप्रिल और मार्च यहाँ पे आएगा, पर एप्रिल यहाँ होगा है, मार्च यहाँ पे यहाँ पे यह निकाला है, तो एप्रिल में 31 days नहीं होते हैं, 30 days होते हैं, और मार्च में होते हैं, तो मार्च यहाँ पर और ठीं कर आख छोड़के एप्रिल यहाँ पर है है टो टू प्लेसे जबच गए यह में आए गर जन्वरी और एक में आए गर सब्टेंबर जन्वरी में 31 डेज़ ब्टेंबर में 30 डेज़ यहां पर जन्वरी मतलब और यहाँ पे सप्टेम्बर हो, ठीक है, इस तरह से यह सेट समाप्त होता है, और अब आईए इसके questions क्यों चलते हैं, देखिए इसका first question, which of the following statements is true, कौन सर्स्टेटमेंट सही है, W lives immediately above the one who goes to Hyderabad, Hyderabad के ठीक उपर W, Hyderabad के ठीक उपर W, Yes, your left two है, U lives immediately above S, S के ठीक उपर U, S के ठीक उपर U तो नहीं है, एक छोड़के है, यह रॉंग, Only three persons live between R and the one who goes to Mumbai, तो R अज मुंबई के बीच में 3 का गया, R, Mumbai, के बीच में 3 का नहीं, और का गया थै, यह रॉंग, T goes to Kochi, T goes to Bangalore है, यह भी रॉंग, All are true नहीं हो सकता, एक ही two है, तो A is true, Okay, second question देखी, Who amongst the following lives exactly between the fourth floor and the one who goes to Patna, तो fourth floor और Patna के exactly बीच में, fourth floor और Patna यह बीच में, P और O है, O P या P O, O P या P O, यह वाला, Okay, third question देखी, Which of the following pairs represents the person V and the person who goes to Pune, V और Pune को कौन साथ प्रेजेंट करता है, तो यह floors है, ठीक है, V और Pune, V और Pune, Pune, V और Pune, यानि four or eight, four or eight, so this is the answer, देखी है, fourth question, Four of the following five are alike in a certain way and so form a group, Which one of the following does not belong to the group? तो इसमें से four eight group बनते हैं और same है, किसी तरीके से, उसमें से एक group का हिसा नहीं है, हमें यह पता कर रहा है कि वो कौन है, देखते हैं Q का Patna, Q, Q का तो Mumbai है, Patna last है, first का last, P Bengaluru, P यहाँ है, और Bengaluru यहाँ, यह third, और यह third last, W Chandigar, W यहाँ पर, Chandigar यहाँ पर, यहाँ से fifth, one, two, three, four, fifth, और यह भी यहाँ से, one, two, three, four, fifth, W जैपूर, यह नहीं हो सकता है, कि W Chandigar हो चुका है, तो यह false है, ठीक है, last देखिए, Q goes on which date, Q का date, Q का date, two, so this is the answer, मुझे उमीद है, इस पदल के सेट से आपको मदद मिले होगी, और, थैंक यू,